Hello guys, welcome to my channel. तो ये जो आप देख रहे हैं ये सबसे पहला कॉम्बिनेशन है। ये कॉम्बिनेशन है वाइट, येलो एंड मरून का, ठीक है। ये asian paints का कॉम्बिनेशन है, ये आप देख सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा टेक्सचर दे के आया है। ये देखिए, मैं पास से दिखा रही हूँ। ये चीज़ भी आप अपने घर पे ट्राई कर सकते हो। आप अपनी तीन दीवारें येलो की करवा सकते हो और एक दीवार जो है बीच वाली वो आप मरून से करवा सकते हो। ये आपको मैं टेक्सचर दिखाती हूँ पास से। ये देखिए, इसकी कोटिंग बहुत अच्छी हुई है। ये आप खुद देख सकते हैं कि ये कितना अच्छा डिज़ाइन है और कितना अच्छा लुक दे रहा है। ये देखिए आप, ये हमने तीनों दीवारें येलो की करवा रखी हैं और बीच वाली जो हमारी दीवार है वो हमने अपनी मरून से करवा रखी है। ये देखिए, ये बहुत अच्छा लुक आया है। और ऊपर आपकी जो भी सीलिंग होगी आप उस पर भी मरून कलर का डिज़ाइन बनवा सकते हैं ताकि उसका जो ओवरऑल कॉम्बिनेशन है वो बहुत अच्छा बैठे। चलिए बात करते हैं दूसरे कॉम्बिनेशन की। ये आपको दिख ही रहा होगा, ये भी येलो के साथ है क्योंकि हमारी जो मेन थीम थी वो येलो थी और जो हमारी जो दूसरी थीम्स थी वो हमने अलग अलग कलर के कॉम्बिनेशंस में बनवा रखी है। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारी बीच की दीवार है, ठीक है। इसमें हमने ब्लू कलर करवा रखा है और ये येलो का कॉन्ट्रास्ट। ओवरऑल जो कलर है वो हमारी जो सीलिंग है वो भी ब्लू एंड वाइट, जो मैंने आपको बताया था कि तीन कलर के कॉम्बिनेशंस हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा टेक्सचर दे रही है। ये मैं आपको पास से भी दिखा सकती हूँ। ये देखिए, ये जो हमने ब्रश लगवा रखी है ये दूसरे वाली ब्रश है, ये जो और सर्कुलर मोशन में जो होती है उससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर आया है इसका। ये आप देख सकते हैं। ओवरऑल जो कलर कॉम्बिनेशंस मैं बोलूँ आपको तो ये एक ओवरऑल कॉम्बिनेशन है। ये देखिए, तो आप भी अपने घर में ये वाला कलर कॉम्बिनेशन करवा सकते हैं। ये भी asian paints का ही है। चलिए तीसरा कॉम्बिनेशन मैं दिखाती हूँ। ये आपको दिख रहा होगा कि ये ब्राउन कलर है, चॉकलेट ब्राउन, ठीक है। और इसके साथ भी मैंने येलो का ही कॉम्बिनेशन करवा रखा है। ये आप देख सकते हैं, ये बहुत अच्छा टेक्सचर दे रहा है। इवन जो आपकी सीलिंग है वो भी आप ब्राउन के और बाकी ब्लैक वाइट उसके कॉम्बिनेशन में आप बनवा सकते हो। तो ये आपको कलर कॉम्बिनेशन पता लग रहा होगा कि ये कलर कॉम्बिनेशन कितना अच्छा लग रहा है। येलो के साथ जो ब्राउन का टेक्सचर आया है वो बहुत ही अच्छा आया है। ये आप देख सकते हैं। ये देखिए, ये भी asian paints का ही कलेक्शन है जो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन आया है, ये देख सकते हैं आप। तो आप इसमें भी ऐसे ही कर सकते हैं, अपनी बीच वाली एक दीवार ब्राउन करवा सकते हैं, बाकी जो ओवरऑल है आप येलो का टच दे सकते हैं। ये अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।